आराध्य अरिहंत प्रभु के चरणों में अनंत अनंत आस्था के साथ वंदन। शासनपति श्रमण bhagwan mahaveer स्वामी के चरणों में अनंत अनंत आस्था के साथ वंदन। आत्मप्रिय मुनिवृंद, आत्मार्थी साधक साधिकाओं, हम सभी तत्वार्थ सूत्र के माध्यम से अरिहंत प्रभु की वाणी वाणी का सार श्रवण कर रहे हैं, जिसमें तृतीय अध्ययन का वर्णन चल रहा है, जिसमें अधोलोक का वर्णन हमने सुना। मध्यलोक के अंतर्गत मनुष्य क्षेत्र, मनुष्य कहाँ कहाँ जन्म ले सकता है और मनुष्य की वहाँ पे क्या दशा है, इसके बारे में वर्णन चल रहा है। क्षेत्रों की बात चली थी। जम्बूद्वीप के सात क्षेत्र भरत, हेमवत, हरि, विदेह, रम्यक, हिरण्यवतेरावत, वर्षा क्षेत्राणि। जम्बूद्वीप में भरत, हेमवत वर्ष, हरिवर्ष, महाविदेह वर्ष, रम्यक वर्ष, हिरण्यवत वर्ष और ऐरावत वर्ष, ये सात क्षेत्र हैं। जम्बूद्वीप में मुख्य रूप से सात क्षेत्र हैं जो वंश या बाह्य के रूप में जाने जाते हैं। इन सात क्षेत्रों में पहला भरतवर्ष क्षेत्र है जो मेरु पर्वत के दक्षिण की ओर है और धनुष के आकार का है। इन सात क्षेत्रों का हमने वर्णन कल चिंतन किया था। इन क्षेत्रों में मनुष्य जन्म लेते हैं। अब जम्बूद्वीप के इन सात क्षेत्रों का विभाजन कैसे होता है, तो शिष्य के प्रश्न का उत्तर देते हैं कि इनके विभाजन के लिए छह वर्षधर पर्वत है बीच बीच में। तद्विभाजिन पूर्वापरायता हिमवन महाहिमवन निषद नील रुक्मी शिखरिणो वर्षधर पर्वतः। उन क्षेत्रों का विभाजन परस्पर पृथक करने वाले और पूर्व पश्चिम लंबे लघु हिमवान, पूर्व और पश्चिम में लंबे लघु हिमवान, महाहिमवान, निषद, नीलवंत, रुक्मी और शिखरी, ये छह वर्षधर पर्वत हैं। जम्बूद्वीप में स्थित भरत, हेमवत आदि सात क्षेत्र हैं। उन क्षेत्रों का विभाजन करने वाले लघु हिमवान को चूल हिमवंत भी कहते हैं। महाहिमवान, निषद, नीलवंत, रुक्मी और शिखरी ये छह वर्षधर पर्वत हैं जो पूर्व से पश्चिम लंबे हैं। भरत क्षेत्र के उत्तर दिशा में जाते हुए सर्वप्रथम लघु हिमवान पर्वत आता है। वह उत्तर दक्षिण में एक हजार बावन योजन बारह कला चौड़ा और सौ योजन ऊंचा है। पूर्व पश्चिम की दिशा में चौबीस हजार नौ सौ बत्तीस योजन लंबा है। इसके दोनों तरफ लवण समुद्र है। इधर भी लवण समुद्र है, उधर भी लवण समुद्र है, बीच में ये क्षेत्र है। इस पर्वत को वर्षधर पर्वत भी कहते हैं, कारण कि वर्ष का अर्थ है क्षेत्र और धर का अर्थ है धारण करने वाला।
इसके दोनों तरफ क्षेत्र हैं। लघु हिमवान पर्वत के दक्षिण में भरत और उत्तर में हेमवत क्षेत्र है। यह पूर्वत पर्वत कैसा है? संपूर्ण स्वर्णमय पर्वत है। जहाँ हम सोने को देखने के लिए आतुर रहते हैं, वो पर्वत ही कैसा है? सोनेमय, सोने जैसा है। महाहिमवान पर्वत हेमवत और हरिवर्ष के मध्य में 200 योजन ऊंचा महाहिमवान पर्वत है। यह भरत क्षेत्र से आठ गुना बड़ा है। जो हमारा भरत क्षेत्र है उससे आठ गुना बड़ा है। उसकी उत्तर दक्षिण दिशा की चौड़ाई 4210 योजन 10 कला है। इस पर्वत के मध्य में महापद्मद्र है। यह पर्वत भी स्वर्ण रत्नमय है। स्वर्ण भी है, साथ में इसमें रत्न भी है। निषद पर्वत हरिवर्ष और महाविदेह के बीच में 400 योजन ऊंचा निषद पर्वत है। यह पर्वत भरत क्षेत्र से 32 गुना बड़ा है, यानी आगे आगे डबल होते जा रहे हैं तो ये 32 गुना बड़ा है। इसकी उत्तर दक्षिण दिशा में चौड़ाई 16,842 योजन दो कला है और इस पर्वत के बीच में तिगिच्छ द्रह है। निषद पर्वत के कूटों के संस्थान निषद वृषभ संस्थान की तरह होने के कारण उस पर निषद नामक देव का निवास होने के कारण इस नाम का निषद पर्वत पड़ा। यह पर्वत तपनीय स्वर्ण, तपा हुआ सोने के समान है। नीलवंत पर्वत महाविदेह और रम्य क्षेत्र के बीच 400 योजन ऊंचा नीलवंत पर्वत है। इसकी उत्तर दक्षिण दिशा की चौड़ाई 16,842 योजन दो कला है। इस पर्वत के मध्य में केसरी नामक द्रोह है। यह पर्वत नीलम रत्नों से बना हुआ नीलमय आभा वाला है और इस पर नीलवंत देवता निवास करते हैं, जिस कारण इसका नाम नीलवंत पर्वत पड़ा है। क्यों नाम पड़ा ये भी यहाँ पे शास्त्रकार बता रहे हैं। भरत क्षेत्र ये बत्तीस गुना बड़ा है। रुक्मी पर्वत रम्यक और हिरण्यवत के मध्य 200 योजन ऊंचा रुक्मी पर्वत है। इसकी उत्तर दक्षिण दिशा में चौड़ाई 4210 योजन 10 कलाएं। यह भरत क्षेत्र से आठ गुना बड़ा है। इसके मध्य में महापुंडरीक द्रह है। यह पर्वत सर्वत्र रजतमय है। इस पर रुक्मी नामक देव का निवास है, इसलिए इसका नाम रुक्मी पर्वत है। शिखरी पर्वत हिरण्यवत और ऐरावत के बीच से में सौ योजन ऊंचा शिखरी पर्वत है। इसकी उत्तर दक्षिण दिशा में चौड़ाई एक हजार बावन योजन बारह कलाएं भरत क्षेत्र से दुगना बड़ा है। इसके मध्य में पुंडरीक नामक ग्रह है। यह पर्वत संपूर्ण रत्नमय है। इस पर शिखरी नामक देव का निवास है, इसलिए इसका नाम शिखरी पर्वत पड़ा है। जम्बूद्वीप में भरत क्षेत्र की सीमा पर स्थित हिमवान पर्वत के दोनों छोर और ऐरावत क्षेत्र की सीमा पर स्थित शिखरी पर्वत के दोनों छोर लवण समुद्र में फैले हुए हैं। दोनों छोर जम्बूद्वीप के में भरत क्षेत्र की सीमा पर स्थित हिमवान पर्वत के और दोनों छोर और ऐरावत क्षेत्र की सीमा पर स्थित शिखरी पर्वत, यानी इस इस तरफ का भरत क्षेत्र का जो है वह हिमवान पर्वत और उधर का जो अंतिम पर्वत है शिखरी पर्वत, दोनों के लवण समुद्र में फैले हुए हैं। दोनों पर्वतों की कुल मिलाकर आठ भाग लवण समुद्र में आते हैं। ये क्षेत्र दाढ़ों की आकृति के होते हैं, दाढ़ा कहलाते हैं। प्रत्येक दाढ़ा में मनुष्य की आबादी वाले सात सात क्षेत्र हैं। उन दाढ़ों में मनुष्य की आबादी वाले सात सात क्षेत्र हैं। ये क्षेत्र अंतर्द्वीप के रूप में प्रसिद्ध हैं। अपन पढ़ते हैं छप्पन अंतर्द्वीप, तो वो कहाँ है? इन पर्वतों की दाढ़ों में ये फैले हुए क्षेत्र हैं। क्योंकि ये क्षेत्र लवण समुद्र में स्थित है, इनकी संख्या छप्पन है। इसमें ये युगलियाँ मनुष्य निवास करते हैं। यानी जम्बू द्वीप में स्थित पर्वत और क्षेत्र कितने हैं? सात क्षेत्र हैं और साथ ही पर्वत हैं। कुल ये चौदह हुए। ये जो मनुष्य का जो सारा क्षेत्र है वो ढाई द्वीप कहलाता है। कितना कहलाता है? तो एक तो हो गया हमारा जम्बू द्वीप, है ना, दूसरा आता है धातकी खंड और तीसरा आता है अर्ध पुष्कर द्वीप। तो पांच भरत, पांच ऐरावत, पांच महाविदेह क्या है, इसके जब सभी हो जाएंगे उसके बाद मैं आपको समझाता हूँ। धातकी खंड में क्या है? द्विर्धातकी खंडे, धातकी खंड में पर्वत तथा क्षेत्र जम्बू द्वीप से दुगुने है, यानी इसमें सात सात हैं तो उसमें कितने हो जाएंगे? दुगुने चौदह चौदह हो जाएंगे। जम्बू द्वीप से धातकी खंड में दुगुने दुगुने हैं। धातकी खंड में द्वीप में जम्बू द्वीप की अपेक्षा दुगुने पर्वत और क्षेत्र है। भरत आदि क्षेत्र महाहिमवान आदि पर्वत सभी दो दो हैं। इन अर्थात इस धातकी खंड द्वीप में दो मेरु पर्वत, यानी इधर एक मेरु पर्वत है तो उधर दो मेरु पर्वत, और बारह वर्षधर पर्वत तथा चौदह क्षेत्र हैं। जितने वर्षधर पर्वत हैं और उससे दो चौदह दो ये हो गए जम्बूद्वीप की तरह, तो चौदह क्षेत्र हैं। धातकी खंड में दो ईश्वाकार पर्वत दक्षिणोत्तर दिशा में स्थित हैं। ये दोनों पर्वत बाण की तरह सीधे और दक्षिण के उत्तर तक फैले होने के कारण ईश्वाकार पर्वत कहलाते हैं। इन पर्वतों की लंबाई चार लाख योजन जो द्वीप के बराबर है, ऊंचाई पाँच सौ योजन है और चौड़ाई एक हजार योजन है। ये एक और लवण समुद्र को स्पष्ट करते हैं और दूसरी ओर कालोदरी समुद्र को छूते हैं, जिसके धातकी खंड दो भागों में विभाजित हो गया है, एक पूर्व भाग का, दूसरा पश्चिम भाग का। प्रत्येक भाग के मध्य में एक मेरु पर्वत है और इनके दोनों ओर भरत आदि क्षेत्र तथा हिमवान आदि पर्वत है। धातकी खंड की आभ्यंतर परिधि पंद्रह लाख इक्यासी हजार सात सौ उनचालीस योजन से कुछ कम है तथा बाह्य परिधि इकतालीस लाख दस हजार नौ सौ इकसठ योजन से कुछ कम है। धातकी खंड में स्थित मेरु पर्वत की ऊंचाई पिचासी हजार योजन है। धातकी खंड को घेरे हुए कालोदरी समुद्र है, वो आठ लाख योजन विस्तार वाला है और कालोदरी समुद्र को घेरे हुए पुष्कर द्वीप जिसका विस्तार सोलह लाख योजन का है। आगे आगे डबल होते जाएंगे। तो पुष्कर द्वीप क्या है? तो पुष्करार्धे च, पुष्कर द्वीप आधा है।
पुष्कर द्वीप में आधे भाग में धातकी खंड के समान भरत आदि क्षेत्र और हिमवान आदि पर्वत जम्बू द्वीप से दोगुने हैं। पुष्कर द्वीप के आधे भाग में, यानी पुष्कर पूरा है उसके आधे भाग में धातकी खंड के समान भरत आदि क्षेत्र और हिमवान आदि पर्वत जम्बूद्वीप से दुगुने हैं। जम्बूद्वीप में सात हैं तो ऐसे ही धातकी खंड में चौदह हुए तो उतने ही अर्ध पुष्कर में है। कालोदी समुद्र में चारों ओर वलयाकार सोलह लाख योजन चक्रवाल व्यास की चूड़ी के आकार का पुष्कर द्वीप है। इस द्वीप में धातकी खंड द्वीप की तरह दो मेरु, चौदह पर्वत, चौदह क्षेत्र और बारह वर्षधर पर्वत हैं। ईश्वाकार पर्वतों और विभक्त पूर्वार्ध और पश्चिमार्ध में स्थित है। पुष्कर द्वीप के बीचों बीच आठ लाख योजन पर चक्र के समान आकार का मनुष्योत्तर पर्वत नामक एक पर्वत है, जो इस द्वीप के ठीक बीचों बीच जगती की तरह गोल आकार में खड़ा है। पुष्कर द्वीप के दो भाग करता है। ये जो मानुषोत्तर पर्वत है ये पुष्कर द्वीप के दो भाग करता है, इसलिए अर्ध पुष्कर। मानुषोत्तर पर्वत के आगे मनुष्य नहीं रहता। आभ्यंतर और बाह्य दो भाग करता है। इसके अंदर के भाग को अर्ध पुष्कर द्वीप और मनुष्य लोक या मनुष्य क्षेत्र कहा जाता है। यहीं तक मनुष्य का निवास होता है, इसके आगे मनुष्य का निवास नहीं है। मनुष्य लोक का क्षेत्र जम्बूद्वीप, धातकीखंड और अर्ध पुष्कर द्वीप तथा लवण कालोदधि, ये दो समुद्र, इन अढ़ाई द्वीप समुद्रों में ही मनुष्यों का निवास है। यानी जम्बूद्वीप में अभी हम सब जम्बूद्वीप में हैं, फिर उसके बाद धातकी खंड में है और अर्ध पुष्कर द्वीप में है। तो पांच भरत, पांच ऐरावत, पांच महाविदेह होते हैं। तो कैसे पांच भरत? तो जम्बूद्वीप में एक भरत, धातकी खंड में दो भरत और अर्ध पुष्कर द्वीप में दो, दो और दो चार और एक पांच, ऐसे ही पांच महाविदेह और ऐसे ही पांच ऐरावत। कालोदी ये दो समुद्र, इन ढाई द्वीप समुद्रों में ही मनुष्यों का निवास है। इसके आगे के द्वीपों में समुद्रों को में मनुष्य नहीं रहते। इसे समय क्षेत्र भी कहते हैं। इसका ढाई द्वीप का दूसरा नाम समय क्षेत्र है। क्यों समय क्षेत्र का? क्योंकि जो रात दिन रात का काल चक्र है वो इस ढाई द्वीप में ही होता है, इसके आगे नहीं होता है। आगे के सूर्य चंद्र जितने भी हैं वो सब स्थिर रहते हैं, वहाँ काल का प्रभाव नहीं है, रात दिन का प्रभाव नहीं है। उत्सर्पिणी अवसर्पिणी काल आदि जो भी है वो सब इस ढाई द्वीप में ही है। इसे समय क्षेत्र भी कहते हैं क्योंकि ढाई द्वीप के अंदर ही ज्योतिष चक्र चलायमान है। ज्योतिष चक्र जो है वो ढाई द्वीप के अंदर ही चलायमान है, जिसमें दिन और रात होते हैं। इन ढाई द्वीप के बाहर काल चक्र नहीं हो, नहीं होता, तो ढाई द्वीप के बाहर ज्योतिष चक्र स्थिर रहता है। मनुष्यों का जन्म मरण मनुष्य लोक तथा मनुष्योत्तर तक ही सीमित है। ध्यान देने योग्य रिद्धिधारी वक्री लब्धि धारक विद्या संपन्न साधक मुनि आदि ही इस ढाई द्वीप, जम्बू द्वीप, धातकी खंड और आदि पुष्कर द्वीप के बाहर जा सकते हैं, लेकिन वहाँ उनका निवास लंबे समय तक नहीं होता। लब्धि के प्रभाव से गए और आए, वहाँ रुक नहीं सकते। जो रुकने का समय और जन्म मरण का समय जो है वो इस ढाई द्वीप के अंदर ही है, इसके बाहर नहीं है।
उनका भी जन्म मरण मानुष्योत्तर पर्वत के अंदर सीमा में ही होता है। अर्ध पुष्कर द्वीप में छह कर्म भूमियाँ, इनके दो भरत, जिसमें दो भरत हैं, दो ऐरावत हैं और दो महाविदेह हैं। अर्ध पुष्कर द्वीप में दो भरत, छह कर्म भूमियाँ यानी दो भरत, दो ऐरावत और दो महाविदेह, छः, बारह अकर्म भूमियाँ, जिनमें दो हेमवत, दो हिरण्यवत, हिरण्यवत और दो हरिवर्ष, दो रम्यकवर्ष और दो देवकुरु, दो उत्तर कुरु क्षेत्र है। वर्तमान में आठ विहरमान अर्ध पुष्कर द्वीप में विरमान है। कुल बीस विहरमान जी है ना, तो बीस विहरमान जी जो विचरण कर रहे हैं उसमें आठ किसमें हैं? अर्ध पुष्कर में, आठ धातकी खंड में, कितने हो गए? सोलह, और चार जम्बूद्वीप में। क्योंकि हम अभी जहाँ हैं यहाँ पर काल का प्रभाव होने से यहाँ तीर्थंकर नहीं है, लेकिन महाविदेह में जो जम्बूद्वीप है वहाँ पर दो जम्बूद्वीप होने से वहाँ पे तीर्थंकर विराजमान। दिगंबर मान्यता अनुसार सामान्य मनुष्य की तरह विद्याधर ऋद्धिधारी ऋषि भी ढाई द्वीप के आगे नहीं जा सकते। पर्वत क्षेत्र आदि की रचना भी इन पर्वत क्षेत्रों के जैसे आगे नहीं है, आगे सर्वत्र भूमि है। इन सभी द्वीपों में त्रियंच रहते हैं। आगे जितने भी द्वीप हैं उनमें तिर्यंच रहते हैं। मनुष्यों के रहने के लिए केवल ढाई द्वीप और दो समुद्र में ही स्थान है। दो समुद्र कौन से? कालोदधि और लवण समुद्र। प्रांग मनुष्योत्तरान मनुष्या, मनुष्योत्तर पर अब मनुष्य क्षेत्र कितने हैं? तो प्रांग मनुष्योत्तरान मनुष्य, मनुष्योत्तर पर्वत के पहले तक ही ढाई द्वीप में मनुष्य उत्पन्न होते हैं। शिष्य ने प्रश्न पूछा कि मनुष्य कहाँ तक रहता है? तो ढाई द्वीप में रहता है। इसके आगे पूरा लोक चौदह राज्य लोक का है, पर सब जगह मनुष्य नहीं जन्म मरण करते हैं। मनुष्य का क्षेत्र मात्र ढाई द्वीप है। ढाई द्वीप है जम्बू द्वीप, धातकी खंड और अर्ध पुष्कर द्वीप, दो समुद्र लवण और कालोदधि, इनमें भी ही मनुष्य उत्पन्न होते हैं। पर यह ध्यान देने योग्य है कि जन्म से तो मनुष्य जाति का स्थान मात्र ढाई द्वीप में ही है, परंतु संहरण विद्या और लब्धि के निमित्त से मनुष्य ढाई द्वीप तथा दो समुद्रों के अतिरिक्त किसी भी भाग में आ जा सकता है। इतना ही नहीं, मेरु पर्वत की चोटी पर भी जा सकता है, ये अपेक्षाकृत बताया। और पंद्रहवा सूत्र है, मनुष्यों के भी, अब मनुष्य कितने प्रकार के हैं? शिष्य ने प्रश्न पूछा तो मनुष्यों के भी दो भेद हैं। कितने भेद हैं? आर्या म्लेच्छाश्च, सूत्र क्रमांक पंद्रह में कहा ये मनुष्य आर्य और म्लेच्छ के भेद से दो प्रकार के होते हैं। आर्य यानी श्रेष्ठ और म्लेच्छ यानी जिनकी आचरण भी हल्का है और जिनकी वृत्तियां भी हल्की हैं। मनुष्य के तो एक आर्य और दूसरे म्लेच्छ। श्रेष्ठ गुणधारी शील सदाचार संपन्न व्यक्ति आर्य कहलाते हैं। तो कहते हैं ना, आर्य क्षेत्र मिलना, आर्य कुल मिलना, ये बहुत कठिन है। मनुष्य तो बन जाते हैं, लेकिन मनुष्य में भी ये आर्य कुल, आर्य म्लेच्छ में जाके पैदा हो गए तो ऐसे जीवन चला जाएगा।
जिन मनुष्यों का आचरण निंदित, गर्हित होता है, यानी खान पान बोल चाल, खान पान, अपने कहते हैं उच्च खानदान मतलब क्या है, जहाँ पे खानदान भी ऊंचा है और खान भी ऊंचा है और दान देने की, सुपात्र दान देने की वृत्ति है, उसको उच्च खानदान कहते हैं। जिनका खान ऊंचा मतलब आहार पानी न्याय नीति कमा कमाने का तरीका भी ठीक है और घर में लाने का तरीका भी ठीक है और उपयोग भी वो अच्छी तरह से सुपात्र दान आदि में करते हैं और उनकी वृत्तियां श्रेष्ठ है, इसलिए उच्च खानदान कहलाते हैं। नीच खान कौन खानदान कौन सा, जिनकी आजीविका भी नीची, कमाने के तरीके गलत और जहाँ पे सुपात्र दान देने की वृत्ति ही नहीं, बस लेने की लेने की भावना है, वो नीच खानदान में। अब भले आप परिवार कैसा भी जन्मे हो, लेकिन वृत्तियाँ आपकी कैसी है वो खुद ने देखने की। परिवार संयोग से आपको अच्छा खानदान मिल गया, लेकिन वहाँ आकर के नीच वृत्तियों में चले गए तो नीच खानदान में चले गए। और कोई भले नीच खानदान में रहा, पैदा हुआ, लेकिन संयोग उसका उदय कर्म ऐसा है कि वो उच्च खानदान के लोगों के, संतों के सत्संग में आया और वहाँ रह करके अपनी वृत्तियों को सुधार करके ऊंचाइयों को स्पर्श कर लेता है, तो वो भली जन्म नीच खानदान में, लेकिन वो वृत्ति उसकी उच्च खानदान की ओर ले जाती है। खान पान, बोलचाल, आचार विचार आदि दूषित, क्रूरतापूर्ण, हिंसा प्रदान हो, वे म्लेच्छ कहलाते हैं। निमित्त की अपेक्षा से आर्यों के छह भेद है: क्षेत्र आर्य, जाति आर्य, कुल आर्य, कर्म आर्य और शिल्प आर्य और भाषा आर्य। आर्य के भी छह भेद कर दिए। वे क्षेत्र आर्य कहलाते कौन? जो पंद्रह कर्म भूमियों को जो जीव हैं वो आर्य देशों में उत्पन्न होते हैं, वे क्षेत्र आर्य। और उच्च आर्य श्रेष्ठ और उच्च जाति इक्ष्वाकु, विदेह, हरि, ज्ञात, उग्र आदि वंशों में उत्पन्न होते हैं, वो जाति आर्य। कुल आर्य वे जो कुलकर, चक्रवर्ती, बलदेव, वासुदेव श्रेष्ठ कुल में जन्म लेते हैं। कर्म आर्य वे जो पठन पाठन, कृषि, लिपि, वाणिज्य आदि आजीविका चलाते हैं, यानी श्रेष्ठ कर्म से जीविका उपार्जन करते हैं। शिल्प आर्य वे जो कारीगरी आजीविका उपार्जन, जैसे अल्प आरंभ वाली जैसे जुलाहा, नाई, कुमार आदि शिल्प आर्य। भाषा आर्य वे जो शिष्ट पुरुष अन्य मान्य भाषाओं में सुगम रीति से वचन आदि व्यवहार करते हैं, तीर्थंकर, गंधर्व आदि जो अतिशय संपन्न है, वे शिष्ट हैं। उनकी भाषा संस्कृत, अर्धमागधी आदि विपरीत लक्षणों वाले सभी मनुष्य, इसके विपरीत लक्षणों वाले सभी मिनत, हेमवत आदि तीस भोग भूमियों में अकब अकर्म भूमियों के जितने भी निवासी वो म्लेच्छ कहलाते हैं, जैसे शक, यवन, कंबोज, शंबर, पुलिंद आदि। म्लेच्छ भी दो प्रकार के, एक अंतर्द्वीपज और दूसरे कर्म भूमि। एक तो अंतर्द्वीप में रहने वाले म्लेच्छ और दूसरे कर्म भूमि में भी आर्य को छोड़ करके दूसरे हैं वो म्लेच्छ कहलाते हैं। लवण समुद्र और कालोदय समुद्र में भीतर में जो द्वीप है उनमें वासों उनके वासी मनुष्य अंतर्द्वीप म्लेच्छ, जिनकी आकृति, आहार, विहार सब असंस्कृत है। म्लेच्छ खंडों में निवासी मनुष्य कर्म भूमि म्लेच्छ हैं। इनके अतिरिक्त आर्य खंड में भी भील आदि जंगली जातियां वे भी म्लेच्छ कहलाती हैं, जिनकी आजीविका भी वैसी है, कार्य भी वैसे हैं, वृत्तियां भी वैसे हैं, वो भी म्लेच्छ कहलाते हैं।
ढाई द्वीप कर्म भूमि अकर्म भूमिया भरते रावत विदेवा कर्म भूमियों अन्यत्र देवकुरु उत्तर कुरुभ्य। यानी देवकुरु उत्तर कुरु क्षेत्रों को छोड़कर पांच भरत, पांच ऐरावत और पांच महाविदेह, इस प्रकार पंद्रह कर्म भूमियां है। देवकुरु उत्तर क्षेत्र को छोड़ करके उनको छोड़ दिया तो पांच भरत, पांच ऐरावत और पांच महाविदेह ये कर्म भूमियां। अपने मनुष्य भी बन गए लेकिन कर्म भूमि नहीं मिली तो वहां से मुक्ति नहीं है, क्योंकि छप्पन अंतर्द्वीपों में, तीस अकर्म भूमियों में, इनमें क्या है, सभी म्लेच्छ तरह के लोग हैं, भोग भूमियों में युगलियों की तरह हैं, वहाँ पे खाली वो अपने पुण्य पाप को करते हैं, कर्म क्षय करने की विधि उनको वहाँ पे प्राप्त नहीं होती है। पंद्रह कर्म भूमि ही ऐसी है, इसलिए बार बार अरिहंत वाणी में आता है पंद्रह कर्म भूमि में जन्म लेने वाले जीव जो मनुष्य हैं उनको में भी कितना कठिन है आगे ऐसी वाणी मिलना, ऐसा साधना मिलनी, फिर उसमें पुरुषार्थ करना। आप उनमें से श्रेष्ठ में आ गए हो जिनको आपको रोज jinvani भी जुड़ने को मिल रही है, अरिहंत प्रभु की कृपा से विधि भी मिल गई है, खानदान भी मिले हैं, परिवार भी मिले हैं। अब कमी किसकी है? सिर्फ पुरुषार्थ की कमी है। और ये जन्म ज़्यादा लंबे नहीं मिलने वाले। आगे आया वर्णन, मनुष्यों की आयु स्थिति कितनी है इन पंद्रह कर्म में भी और वैसे भी, तो बोला निरस्थिति परापरे त्रिपल्योपंतरमा मुहूर्ते, मनुष्य की उत्कृष्ट आयु तीन पल्योपम की तथा जघन्य आयु अंतर्मुहूर्त की है। कम से कम तो अंतर्मुहूर्त माँ के गर्भ में आकर के चले जाते हैं, है ना, जन्म लेते ही अंतर्मुहूर्त में चले जाते हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा कितनी हो सकती है, तो वो कहते हैं तीन पल्योपम की। ये तीन पल्योपम की अपेक्षा से जो इन भोग भूमियों में जन्म ले रहे हैं और युगलियों में जन्म ले रहे हैं या पहले दूसरे तीसरे आरे में जन्म लेते हैं, वहाँ पे आयु लंबी होती है। आयु की स्थिति दो प्रकार की, एक भव स्थिति और एक काय स्थिति। जन्म से लेकर मृत्यु पर्यंत एक शरीर में रहने की काल सीमा को भव स्थिति कहते हैं, और काय स्थिति उस काया में ज़्यादा से ज़्यादा कितनी बार जन्म ले सकते हैं। मनुष्य की काया में अगर आपको जन्म मिले तो ज़्यादा से ज़्यादा कितनी बार जन्म ले सकते हो, बोलो? लगातार मनुष्य गति एक बार मर के मनुष्य मनुष्य के मर के कितनी बार बन सकते हो? सात से या आठ, सात से आठ बार, इससे ज़्यादा नहीं। और तिर्यंच में एक बार नहीं, असंख्यात बार। मनुष्य में भी असंख्यात, देवता और नारकी में एक एक बार, तिर्यंच में पृथ्वी पानी अग्नि वायु में असंख्यात बार, और वनस्पति में अनंत बार। एक बार वहां चले गए तो इतने लंबे समय तक बाहर निकलने का मौका नहीं मिलता। लेकिन मनुष्य गति जो है ज़्यादा से ज़्यादा तुम्हारे सात या आठ भव। अभी हमको कौन सा पता है कि ये कौन सा भव है, सातवां है कि आठवां है, है ना।
पता नहीं होने से इसको हम अंतिम सब बहुत समझते हैं। फिर नहीं तो योनि बदल गई तो वापस कब मिलेगा? भोग भूमियों में चले गए, यानी तिर्यंच में गए तभी भोग, कर्म भोगो खाली वहाँ पे और बांधो। और मनुष्य भी बने और वहाँ पे चले गए, म्लेच्छ में चले गए, अनार्य क्षेत्र में चले गए, कर्म भूमि में जन्म नहीं मिला, तब भी वो मनुष्य वो हमारे खाली चले जाएंगे, वहाँ पे हम कुछ कमाई नहीं। कमाई करने का साधन जो है वो हमारा अंतिम ये मनुष्य भव है, इसको अंतिम समझो, क्योंकि हम ज्ञानी तो है नहीं, पहला दूसरा तीसरा चौथा हमको मालूम नहीं, तो हम ये भव हमारा अंतिम समूह, ये भव बदले उसके पहले हम कितना काम करें हमारे हाथ में। अगर आपकी योग्यता भी हो लेकिन आपके साथ ही आठ भव पूरे हो गए तो आपको भव बदल करके या तो तिर्यंच में या देव में जाना पड़ेगा, वापस मनुष्य नहीं बन पाओगे। तो काम तो हमको मनुष्य गति में ही करने को ज़्यादा चांस मिलता है, बाकी जगह पे खाली कर्म काट सकते हो या विवाह में जाके कर्म बांध सकते हो, क्योंकि भोग भूमियों में भी कर्म काटते हैं, चाहे पुण्य के कटे चाहे पाप के कटे, और वापस वहां से योग्यता बढ़ती है तो फिर अगला जीव जाता है। तो काय स्थिति या भव स्थिति इस प्रकार के। आगे अगला सूत्र है तिर्यक योनि नाम च आयु स्थिति। तिर्यक योनि नाम च तिर्यंचों की आयु उत्कृष्ट आयु तीन पर्यंकम की और जघन्य अंतर्मुहूर्त की है, क्योंकि ये मध्य लोक में दो ही प्रकार के जीव हैं, कौन से? तिर्यंच और मनुष्य। बाकी देवताओं की अपेक्षा से वाण्व्यंतर इत्यादि वो अगले में आपको वर्णन मिलेगा, लेकिन मुख्य रूप से जो मध्य लोक का वर्णन है वो तिर्यंच और मनुष्य की अपेक्षा से है। तिर्यंच जीवों की कम से कम आयु मनुष्यों की तरह अंतर्मुहूर्त और अधिक से अधिक मनुष्यों की आयु समान तीन पल्योपम की है। उत्कृष्ट और जघन्य आयु के मध्यवर्ती असंख्यात भेद है। मनुष्य की तरह किसी तिर्यंच की आयु एक पल्योपम, दो पल्योपम आदि असंख्यात प्रकार की हो सकती है। तिर्यंच गति के अनेक भेद उपभेद हैं। इसमें त्रसकाय, सूक्ष्म, बादर, एकेंद्रीय, बेंद्रीय, तेंद्रीय, चतुरेंद्रिय, पंचेंद्रिय आदि अनेक भेद हैं। पंचेंद्रिय ही जलचर, पंचेंद्रिय के ही जलचर, स्थलचर, खेचर, उर्फ वृषभ के ही आदि भेद हैं। इन सब की उत्कृष्ट और जघन्य आयु भी अलग अलग है। सब तिर्यंचों की काय स्थिति भविष्य की तरह समान नहीं है। बेन्द्रिय की भविष्य बारह वर्ष, तेंद्रिय की उनचास अहोरात्र और चतुरेंद्रिय की भविष्य छह मास, ये उत्कृष्ट है। बेन्द्रिय की ज़्यादा से ज़्यादा बारह वर्ष, तेंद्रिय की उनचास और चतुरेंद्रिय की छः मास, इन तीनों की काय स्थिति संख्यात हजार वर्ष की है। पंचेंद्रिय तिर्यंचों के गर्भज और मनुष्यों की भविष्य भिन्न भिन्न है। गर्भजों में जलचर, उर्पुर, भविष्य करोड़ पूर्व की, अपक्षियों की भविष्यति पल्योपम का असंख्यात भाव, चतुष्पद, स्थलचर भविष्यति तीन पल्योपम की है। समूर्छम जीवों की जलचर की भविष्यति करोड़ पूर्व, उस प्रकार भविष्यति तिरपन हजार वर्ष की है। इस प्रकार ये भवस्थिति के ऊपर चर्चा की। ये तीसरे अध्ययन में हमने अधोलोक के बाद में मध्यलोक का वर्णन किया। आगे की चर्चा हम यथा समय आगे करेंगे। Acharya.